नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, कितनी अजीब बात है ना, देश के प्रधानमंत्री को किसी राज्य के मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में जाने का वक्त मिलता है, फिर उसके बाद तुरंत दूसरे राज्य के शपथ ग्रहण समारोह में जाने का वक्त मिलता है, लेकिन अपने देश की स्थिति पर कुछ कहने का वक्त नहीं मिलता। वो तो छोड़िए, कुवैत में आग लगती है, उस पे देश के प्रधानमंत्री को ट्वीट करने का टाइम मिलता है, उस पर दुख व्यक्त करने का टाइम मिलता है, लेकिन अपने यहाँ पर जम्मू कश्मीर में, जम्मू इलाके में तीन दिन से लगातार आतंकवादी हमले हो रहे हैं, लोगों की जान जा रही है, लेकिन प्रधानमंत्री को फुर्सत नहीं है कि एक शब्द भी इस पे कह दे। तो बड़े अजीब सी बात है ना कि जिस देश के प्रधानमंत्री को अभी अभी जनता ने एक तरह से झिंझोड़ कर रखा है, एक झटका दिया है कि आप सुधर जाइए, अब वैसा नहीं चाहिए इस देश को वैसा प्रधानमंत्री जैसा दस साल से था, उसके बावजूद कोई चीज़ें बदलती नहीं है। वो कहते हैं ना, रस्सी जल जाती है बल नहीं जाते, कुछ वैसा ही लग रहा है। देश के गृह मंत्री, देश के प्रधानमंत्री इधर से उधर घूम रहे हैं शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए, अपने साथियों को खुश करने के लिए, अपनी पार्टी के लोगों को खुश करने के लिए, एक जनता में फिर वही संदेश देने के लिए। लेकिन बैठे-बैठे क्या वक्त लगता है आज की डेट में, सिर्फ एक टेक्स्ट मोबाइल से टाइप करना, बल्कि टेक्स्ट भी नहीं, खुद भी नहीं करना, आपके पास तो पूरी की पूरी एक टीम है, एक फौज है पूरी। अपनी टीम को कम से कम ये तो कह सकते हैं कि भाई दो शब्द लिख दीजिए हमारी तरफ से, लेकिन मजाल है नहीं लिखा। इंटरनेशनल योगा डे पे प्रधानमंत्री को लिखना याद रहता है, जितने मुबारकबाद के मैसेजेस आ रहे हैं उनका जवाब देना प्रधानमंत्री को याद रहता है, लेकिन वो जो बेचारे इफेक्टेड परिवार है उनके बारे में दो शब्द लिखना प्रधानमंत्री को गंवारा नहीं। और ऐसा भी नहीं है कि पहली बार हुआ है, मणिपुर तो एक साल से इंतजार कर रहा है कि प्रधानमंत्री जी कुछ तो बोलिए, कभी तो आइए, कभी तो हमको देख लीजिए, लेकिन संसद के बाहर एक डेढ़ लाइन के अलावा मजाल है प्रधानमंत्री ने आज तक मणिपुर जाना तो दूर की बात, मणिपुर के बारे में कभी जिक्र भी किया हो। आलम तो यह है कि अब तो मोहन भागवत जो आरएसएस के प्रमुख है उनको भी ये बात उठानी पड़ेगी। उन्होंने भी पूरे दम से कह दिया कि भाई एक साल से मणिपुर इंतजार कर रहा है, शांति की राह देख रहा है, लेकिन मोदी जी के कानों पर जूं नहीं रहेंगी। अब तो प्रधानमंत्री फिर बन गए हैं आप, अब तो जा सकते थे मणिपुर। सबसे पहला काम आइडियली ये होना चाहिए था कि आपको तुरंत मणिपुर जाना चाहिए था, तुरंत आपको जम्मू जाना चाहिए था जहां पर आतंकवादियों ने बस पर हमला किया था रईसी में, और उसके बाद दो दिन से लगातार और हमले हो रहे हैं। प्रधानमंत्री को वहां पहुंचना चाहिए था, लेकिन प्रधानमंत्री वहां तो नहीं गए, लेकिन पीएमओ के अपने जूनियर मिनिस्टर को वहां भेज दिया, वो भी इसलिए क्योंकि उनकी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी वो पड़ती है, इसलिए मजबूरी में उन्हें जाना पड़ गया वहां पर।
ये अभी भी एटीट्यूड है इस देश के प्रधानमंत्री का। इसीलिए rahul gandhi ने भी ट्वीट लिख कर तगड़ा हमला किया है। rahul gandhi ने भी यही लिखा है कि प्रधानमंत्री को जो मुबारकबाद के मैसेज आ रहे हैं उनका जवाब देने का तो वक्त मिल रहा है, लेकिन देश की जो लोग अपनी जान गंवा रहे हैं, जिनके अपने घर वालों की जान जा रही है, अपनों की जान जा रही है, उनके लिए, उनके सांत्वना के लिए प्रधानमंत्री के पास दो शब्द लिखने का वक्त नहीं है। rahul gandhi लिख रहे हैं, लेकिन rahul gandhi को ये भी याद होगा कि मणिपुर तो कब से इंतजार कर रहा है। rahul gandhi तो खुद मणिपुर जाके आए थे, rahul gandhi ने तो सब कुछ देखा है वहां पर, और लोग उस प्यार का कितना इंतजार कर रहे हैं, उस सहारे का कितना इंतजार कर रहे हैं, वो भी देखा है rahul gandhi ने। इसीलिए इन चुनाव में दोनों की दोनों जो लोकसभा सीटें हैं वो कांग्रेस की झोली में डाली है मणिपुर ने। लेकिन उसके बावजूद प्रधानमंत्री कोई सबक लेने को तैयार नहीं है। दिल्ली में महिला पहलवान, आपको मालूम है कितने दिन तक बैठी रही, उनके साथ क्या-क्या हुआ, मजाल है प्रधानमंत्री को उनका दुख दिखाई दिया हो। प्रधानमंत्री को विदेशी दौरों में का ज्यादा चस्का रहता है, अपने लोगों का दुख दर्द नहीं दिखता। प्रधानमंत्री को दिल्ली में दंगे होते वो नहीं दिखते, लेकिन उसके बाद कपड़ों से बहरूपियों को पहचाना जा सकता, दंगाइयों को पहचाना जा सकता, वो कहने का वक्त मिलता है। प्रधानमंत्री को पूरे चुनाव प्रचार में घुसपैठिए, ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले, मुसलमान, ये सब कहने का वक्त मिलता है, लेकिन दो महीने के चुनाव प्रचार में एक ये शब्द नहीं बोला गया कि हमसे गलती हुई कि मणिपुर को हमने ध्यान नहीं दिया, मणिपुर में हमसे गलती हुई। अगर ये एक डेढ़ लाइन बोल देते तो क्या होता, मणिपुर के लोगों को कितना आसरा मिल जाता कि नहीं, इस देश का मुखिया है जो उनकी परवाह कर रहा है, चलो गलती हो जाती है कोई बात नहीं। लेकिन मजाल है कि प्रधानमंत्री की ईगो इतनी बड़ी है कि जो मैं कहूँगा वही सही है, जो मैं हूँ वही सही है। इसलिए मोहन भागवत ने कहा था अपने उस दिन भाषण में, सही कहा उन्होंने। मैं, हम सब इस बात से एग्री करते हैं कि दरअसल ये पोषण तो सारा आरएसएस का ही दिया हुआ है, लेकिन जो बातें उन्होंने बोली वो बातें तो सही है कि जो कहे कि मैं ही मैं हूँ सब कुछ, वो कभी सेवक नहीं हो सकता, उसे अपने आप को सेवक कहने का कोई हक नहीं है। अच्छा हुआ मोदी जी ने खुद ही अपने भक्तों से कह दिया कि सोशल मीडिया पर मोदी का परिवार हटा दो, नहीं तो मोदी का परिवार क्या मणिपुर मोदी का परिवार नहीं है, क्या जम्मू कश्मीर मोदी का परिवार नहीं है? कितने सालों से, कितने तीन चार सालों से जम्मू कश्मीर के लोग इंतजार कर रहे हैं कि उन्हें एक चुनी हुई सरकार मिले। वहाँ की आवाज़ कहते हैं कि वहाँ कुछ नहीं हो रहा, शांति है। वो इसलिए शांति है क्योंकि घाटी की कोई खबर आप पहुँचने ही नहीं देते। यहाँ पर संचार के सारे माध्यम बंद है, इंटरनेट ज़्यादातर बंद रहता है, कुछ पत्रकार अगर भेजते भी है तो उनकी खबरों को ऐसे दबाया जाता है। जब गोदी मीडिया, मीडिया को गोदी मीडिया बनाया जा सकता है तो जम्मू कश्मीर की खबरों को दबाना कितना मुश्किल है। जानते हैं मोदी जी भी और अमित शाह भी कि जिस दिन जम्मू कश्मीर में चुनाव हो गए और जम्मू कश्मीर में चीज़ें राज्य सरकार के हाथ में चली गई, उस दिन सारी पोलें फिर खुल जाएगी। और ये भी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में उनके सत्ता में आने का तो कोई चांस है नहीं, इसीलिए चुनाव लगातार डिले करते जा रहे हैं।
देख लिया इस बार कि महिला पहलवानों के साथ बुरा बर्ताव होता हुआ भी देखा, उसका खामियाजा भुगतना पड़ा। राजस्थान के लोगों ने, यूपी के लोगों ने, हरियाणा के लोगों ने जवाब दिया, तगड़ा जवाब दिया। उसके बाद तो कोई भी आदमी सीधी लाइन पे आ जाए, लेकिन फिलहाल मुझे नहीं लग रहा कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अमित शाह को इससे कुछ फर्क पड़ा है। इसीलिए कांग्रेस भी ठीक कहती है कि अगर सारा दिन कांग्रेस कांग्रेस जितनी बार प्रधानमंत्री करते हैं, अगर उसकी बजाय आतंकवादियों के लिए कुछ कहा होता, कुछ किया होता, तो वो ज़्यादा बेहतर इस देश के लिए होता।
लेकिन आज स्थिति देश की क्या है, रोज देश के हमारे फौजी शहीद हो रहे हैं, हमारी सीमाएं सुरक्षित नहीं है। मुझे लगता है कि मोदी जी ने इस तरफ ध्यान देना चाहिए, कांग्रेस की तरफ बहुत उनका ध्यान है, तो मुझे लगता है कि देश के हित के लिए वो ध्यान दे, इतना ही हमें, क्योंकि ये, ये जो घटना हुई है, ये घटना का कोई समर्थन तो करेगा नहीं, लेकिन सरकार का आ, जो विदेश नीति और ये सब चीजों की जो बातें, वो बकवास है क्या, ये सब बातें अब सामने आ रही है। लेकिन ऐसे हमारे फौजी शहीद हो गए और आतंकवादी हमलों में ऐसी घटना होगी तो ये देश के लिए अच्छी बात नहीं है।
जैसा मैंने पहले कहा कि इस देश ने इतना ज़बरदस्त झटका दिया है प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को, फिर भी सीधे रास्ते पे नहीं आ रहे। सबक मुझे लग रहा है नहीं दिया है, सबक मिला नहीं है या सबक लेना नहीं चाह रहे, या मुझे नहीं मालूम क्या गेम खेल रहे हैं, लेकिन इतना तो ज़रूर है कि जनता अब जो झटका देगी ना, वो ऐसा देगी कि शायद फिर बीजेपी ना उठ पाए। मैं गृह मंत्री अमित शाह या प्रधानमंत्री की बात नहीं कर रहा, मैं बीजेपी की बात कर रहा हूँ। अगर यही एटीट्यूड रहा प्रधानमंत्री का तो बीजेपी को ही बहुत तगड़ा झटका लगने वाला है। इसीलिए rahul gandhi भी जहां जहां जगह जा रहे हैं सही कह रहे हैं कि इस देश ने दरअसल इन चुनाव में संदेश दिया है, खास करके बीजेपी के गढ़ माने वाले जाने वाले उत्तर प्रदेश ने, कि बहुत हो गई नफरत की राजनीति, बहुत हो गया हिंदू मुसलमान, अब हिंदू मुसलमान नहीं चाहिए, इस देश को प्यार और तरक्की चाहिए।
अब देखिए, अब ये भी मत सोचिए कि काम खत्म हो गया है, ये अभी काम शुरू हुआ है, ये शुरुआत है। हिंदुस्तान ने मैसेज भेजा है कि हमें नरेंद्र मोदी जी का विजन अच्छा नहीं लगता, हमें नफरत नहीं चाहिए, हमें हिंसा नहीं चाहिए, हमें मोहब्बत की दुकान चाहिए और हमें नया विजन चाहिए देश के लिए। और अगर देश को नया विजन देना है तो भाइयों और बहनों, उत्तर प्रदेश से ही देना होगा।
और उत्तर प्रदेश ने मैसेज दिया है कि इंडिया गठबंधन, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी को हम चाहते हैं, देश में चाहते हैं और उत्तर प्रदेश में भी हम चाहते हैं।
जिस तरह से आज प्रधानमंत्री चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण समारोह में उन्हें गलभैया कर रहे थे, उन्हें जो है गले लगा के थपथपा रहे थे और जिस तरह से अपनी एक पूरी टीम को वहां पर खड़ा कर दिया था, उसको देख के एक बात तो समझ में आ रही कि प्रधानमंत्री इस वक्त बहुत बहुत कमजोर कुर्सी पर बैठे हैं। वो जान रहे हैं कि थोड़ा सा भी हिलूंगा तो ये कुर्सी गिरेगी, लेकिन इतना भी जरूर है ना कि अगर जो पाए आपके बने हैं, जो बैसाखियाँ आपकी बनी हैं, अगर वो खुद नहीं हिलेंगी ना, तो जैसी हर चीज़ें देश में हो रही हैं अभी, इन पर अगर कंट्रोल नहीं लाया गया ना, तो जनता उन बैसाखियों को खुद हिला देगी। तो वो बैसाखी इससे पहले कि खुद हिले, वो आपकी कुर्सी को नीचे गिरा देगी। ये बात भी प्रधानमंत्री को समझना चाहिए। लेकिन वो कहते हैं ना एकमेव, कि मैं हूं तो मैं ही हूं। तो इसलिए मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जो कहते हैं ना कि मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, वो बात तो सही है, वो उनके दिमाग में बैठ गई। आप मान लीजिए, चाहे आप 210 भी सीट देते उनको, चाहे 150 सीट देते, चाहे 100 सीट देते, कितनी भी सीट देते, उनके दिमाग में ये बात बैठ चुकी है कि वो आम इंसान नहीं है, वो विशेष दूत हैं जो भगवान द्वारा भेजे गए हैं, इसलिए वो आम आदमी की समस्याओं को नज़रअंदाज करते रहेंगे। ये बात आप लिख लीजिए, ये उनके दिमाग में बैठ गई। और ये सिर्फ इसलिए नहीं कि उन्हें ऐसा लगता है कि देश में उनके इतने भक्त हैं, एक उम्र का भी तकाजा होता है। 74 साल की उम्र में अक्सर ऐसी गलतफहमियां, खुशफहमियां हो जाती हैं, तो शायद इसका भी एक इफेक्ट है। और इन बैसाखियों को भी शायद खुद समझना पड़ेगा कि आप पिछला 10 साल का ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए, अगर आप बैसाखियों ने ढील छोड़ी तो ये बैसाखी कब अपनी कुर्सी के साथ परमानेंट चिपका देंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। अगर ज़्यादा दूर नहीं जाना है तो उद्धव ठाकरे से पूछ लीजिए, अकाली दल के सुखबीर बादल से पूछ लीजिए, जेजेपी के दुष्यंत चौटाला से पूछ लीजिए कि क्या होता है बीजेपी के साथ दोस्ती करने का नतीजा, क्या होता है जब बीजेपी पर आप भरोसा करते हैं, क्या होता है जब आप शाह मोदी की जोड़ी पर अंधविश्वास करते हैं। तो इसलिए इन दोनों को भी, इन दोनों को क्या इनफैक्ट चार पाए हैं इस मोदी जी की कुर्सी के, और चारे चारों पाए इस वक्त लड़खड़ा रहे हैं। खुद तो बीजेपी तो गद्दी बन के बैठे हैं ऊपर का हिस्सा, चाहे तो पार एक नीतीश कुमार है, एक नायडू चंद्रबाबू नायडू है, एक चिराग पासवान है, तो एक एकनाथ शिंदे है। एकनाथ शिंदे तो लगातार इस कुर्सी को हिला रहे हैं।
मोदी जी बाकी तीन पायों को, खास करके अगले दोनों पाए नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू को पकड़ के रखना चाहते हैं, इसलिए इनकी खुशामदीदों में लगे हैं, इनको खुश करने में लगे हैं। लेकिन जिस तरह से आज चंद्रबाबू नायडू की ओथ सेरेमनी में नीतीश कुमार ने दूरी बनाई, उसने फिर एक बार चिंगारी को हवा दे दी है। सबको बुलाया था, बीजेपी के सारे जो है वो मुख्यमंत्री वहां पहुंचे हुए थे, मंत्रिमंडल पहुंचा हुआ था, लेकिन नीतीश कुमार गायब। अब नीतीश कुमार चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण से क्यों नाराज थे, क्यों नहीं गए वहां पर? क्या मंत्रिमंडल में जो उनको चीजें मिली है उसकी नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं? कहा तो यही जा रहा है कि नाराज है नीतीश कुमार कि उन्हें एक झुंझुना टाइप पकड़ा दिया गया है। माना चंद्रबाबू नायडू के पास तो फिर भी एक लालच है कि उनको अमरावती बसाना है, अपनी राजधानी बसानी है, उसके लिए पैसा चाहिए, केंद्र सरकार से शायद उसको लेके कुछ डील हो गई हो, लेकिन नीतीश कुमार को लगता है उनके हाथ तो ऐसा कुछ भी नहीं लगा। चंद्रबाबू नायडू को तो अपनी जो फ्री बीज जिसको कहते हैं, जो स्कीम्स अनाउंस करके आए हैं, उसके लिए सत्तानवे हज़ार करोड़ रुपया चाहिए हर साल, तो वो सर केंद्र सरकार से मिल सकता है, वो बार्गेन किया हो, लेकिन नीतीश कुमार से तो ऐसा कोई वादा भी नहीं है। नीतीश कुमार को लेके तो अभी तक बीजेपी ने ऑफिशियली ये भी नहीं अनाउंस किया है कि 2025 का विधानसभा चुनाव उनकी लीडरशिप में लड़ा जाएगा, ऐसा भी कुछ नहीं कहा बीजेपी ने। तो नीतीश को अभी तक मिला कुछ नहीं है। दरअसल नीतीश ने जो है वो दिया ही है, बल्कि उल्टा अपनी एक रिस्पेक्ट भी दे दी, लोगों के सामने अपनी बेइज्जती भी करा ली जिस दिन सदन में प्रधानमंत्री के पैर छूने की कोशिश कर रहे थे वो। उसके बाद भी नीतीश कुमार को मंत्रालय के नाम पे क्या मिला है, ये ठगा सा महसूस करना जाहिर सी बात है नीतीश कुमार के लिए। इसलिए मुझे लगता है कि जो मैंने पहले कहा कि इन पायों ने अगर अपने आप को कुर्सी को हिलाते नहीं रहे और वक्त सही वक्त आने पर इस कुर्सी का साथ नहीं छोड़ा, तो जनता इनको हमेशा के लिए इन पायों को ही तोड़ देगी, ताकि किसी और की बैसाखी बन ही ना सके। इसलिए बेहद ज़रूरी है चौकन्ने रहें, चतुर रहें और समय आने पर सही फैसला लें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।